नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाला है कि आप IPL 2020 की टिकेट्स की इस तरीके से बुक कर सकते हैं इससे पहला आपसे रिक्वेश्ट है कि क्रिकेट से जूरी सब भी खबरे सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल क्रिकेटिस लाइफ को सबस्क्राइब करें और वीडियो में सारी जानकरी में इने डिटेल में बते हैं तो वीडियो को एंट तक जरूर देखे तो IPL 2020 का पहला मुकाबला मुंबई इंडियन्स और चैन्ने सुपर किंक्स के बीच में मुंबई के वानकेले स्टेडियम में खेला जाएगा आप करें टिकेट की बुकिंग की तो आप IPL 2020 की टिकेट कई तरीकों से बुक कर सकते हैं आप ओफलाइन भी बुक कर सकते हैं और ओनलाइन भी बुक करने के बहुत सारे तरीके हैं इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल जेन्यून तरीका बताऊंगा कि आप मुबई से किस तरीके से IPL 2020 की टिकेट बुक कर सकते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के हम मुबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कि IPL 2020 की टिकेट आप वहां से कैसे बुक करेंगे सबसे पहले आपको आपके ब्राउजर में जाना है और वहां पर आपको सर्च करना है IPL T20 और सर्च कर देना है उसके बाद आप IPL की ओफिशल वेबसाइट पर आ जाएंगे अब आपको यहां पर कुछ नहीं करना है आपको इसमें जो तीन डोट्स दिख रहे हैं टोप राइट कॉर्णर पर उन पर क्लिक करना है यहां से आपको जो इतने सारे ओप्शन्स दिख रहे हैं इन ओप्शन्स में से आपको शेडूल को सेलेक करना है और सेडियूल को सेलेक करते ही आपके सामने इंटरफेस आ गया अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि पहला मुकाबला 29 माच को मुंबई इंडियन्स और चैने सुपर किंग्स के बीच में खेला जाना है यहाँ पर दो ओप्शन आ रहे हैं मेज सेंटर और टिकिट्स अभी यह टिकिट्स वाला ओप्शन अवेलेबल नहीं हुआ है लेकिन जैसे ही टिकिट्स मिलना शुरू होगी आपको यहाँ पर यह वाला ओप्शन अवेलेबल दिख जाएगा और आप इस ओप्शन से IPL 2020 की टिकिट्स बुक कर सकते हैं इसे तरीके से आपको जिस भी मेज की टिकिट्स बुक करनी है आप नीचे स्क्रोल करके देख सकते हैं कि आप यहाँ से आसानी से टिकिट्स बुक कर सकते हैं अलावा अगर आप यहां से नहीं करना चाते हो तो इसके अलावा भी कुछ और options है जिसे book my show से आप tickets book कर सकते हो insider.in से book कर सकते हो ticket jenny से book कर सकते हो events now से कर सकते हो और paytm से कर सकते हो लेकिन मैं आपको prefer करूँगा कि आप IPL 2020 की tickets IPL की official website से ही book करें आप कमेंट करके बते हैं कि आपको यह वीडियो के सा लाग है इसके साथ विदा लेते हैं जै हिंद जै भारत